हाई स्टूडेंट्स वेलकम टू स्टिराम कोचिंग क्लासिस आज हम लेने वाले हैं मैट्स का फिप सेंडर मैट्स का प्रॉब्लेम सेट नाइन ओके तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए तो हम लोग अभी क्वेशन पढ़ने वाले हैं इन शर्टन एलेक्शन 13,47,048 वोमन और 14,29,638 में कास्क देर वोट्स हाउ मैनी वोट्स वर पॉल तो हमें क्या करना है कि यहां पर दिये गए हैं वर्ड प्रॉब्लेम्स तो हमें वर्ड में वो सॉल्व करना है तो कैसे किया जाता है वो हम देखेंगे पहले हमने एक यह जो स्क्वेर वाला है यह टेबल हमने किया यहां पर हमने लिख लिया योनीद, 10,000, 100,000,100,000 लाग और ठेड़ लाग तो इस तरह से हमने हमारे जो नंबर्स है वो उसका अरेंजमेंट किया तो विमैन कास्ट देर वोट्स तो यहां पर हमने जितने भी विमैन ने वोट्स कास्टिंग किया था वो यहां पर लिखा और में का पूरा हमने यहां पे numbers लिख लिए, अभी हमें दोनों मिलके, यहाँ पे word problems में, इसे ने कितने words किये हैं, वो भी लिखना है, यह जो सारे words है, वो women के हैं, तो हमने वो यहाँ पे लिख दिया, और यह सारे words है, वो men के हैं, तो इसलिए हमने men cast their words, इस तरह से हमने लिखा, अभी हमें addition करना है, तो करते हैं, चलो, तो चलो, यहाँ पे हमने पहले unit से ही addition करना start करते हैं, 8 plus 8, तो 16 हुआ, यहाँ पे हुआ 1, यहाँ पे हुआ 4 और 3, कितना आता है, 7 plus 1, 8, यह दोनों का addition 6 यहाँ पे, दोनों का addition करके 16 आता है, 1 यहाँ पे carry किया, और 6 यहाँ पे लिखा, तो 4 plus 1, 5, 6, 7 यहाँ पर 6 लिखा यहाँ पर 7 आया दोनों का एडिशन यहाँ पर 2 आया तो यह जो है 27,666,686 यह हुए हमारे total votes तो हमें यहाँ पर लिखना है total votes pulled together तो यहाँ पर और last में हम लिख सकते है 27,76,686 votes were pulled together यह line हम last में यहाँ पर हमें statement लिखना पड़ता है तो यह पूरा होने के बाद हमने यहाँ पर statement लिख दिया तो इस तरह से हमें बाकी के भी sums करने है तो बहुत easy है सिर्फ तुम लोगों को अच्छे से उसका addition आना चाहिए तो चलो अभी नीचे जाते हैं second sum की तरह तो second sum में हम लोग देखेंगे what will be the sum of the smallest and the largest six digit number sum करनी है तो sum सबसे smallest and largest six digit तो पहले देखते है smallest जो six digit number है पहले largest लेते हैं यहाँ पे लिखेंगे हम लोग largest यहाँ पे largest six digit number यहाँ पे तुम लोगों को लिखना पड़ेगा यहाँ पे क्या लिखोगे तुम लोग largest six digit number यहाँ पे लिख लो यहाँ पे लिखना पड़ेगा smallest तो यहाँ पे आएगा smallest कितना डिजिट नंबर? 6 डिजिट नंबर तो यहाँ पे लिखना है smallest 6 डिजिट नंबर और यहाँ पे आएगी some of the smallest यहाँ पे लिखोगे some of the smallest and largest 6 डिजिट नंबर ऐसा लिखना है तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि पहले हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे हमारा largest six digit number कौन सा है तो nine यहाँ पे one two three four five six six digit number यहाँ से चालो होता है तो nine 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 यहाँ हमारा largest six digit number और जो smallest six digit number है वो है हमारा one zero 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 अभी चलो हम लोग क्या करते हैं पहले three digit number के बारे में सोचते हैं आपको सपोज पूछा जाए largest three digit number कौन सा तो two digit में largest जो number है 99 होता है उसके बाद में आते हैं hundred तो हमेशा hundred यह क्या हुआ हमारा smallest three digit number और largest सपोज तुमें पूछा कि largest three digit number बताओ तो वो आएगा nine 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 यह हुआ हमारा largest three digit number और यह हुआ हमारा smallest three digit number सेम इसी तरह से सपोज आप लोगों को पूछा जाए कि smallest four digit number तो वो आएगा thousand और largest four digit number तो वो आएगा nine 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 तो इसी तरह से six digit number का भी हमने देखा तो चलो अभी हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं one two three four five six six digit number हो गए दोनों का addition करना है तो यहाँ पे आया nine यहाँ पे भी आया nine nine yes very good nine हाँ nine यह nine प्लस one ten तो समझ में आया answer क्या आया nine ten yes nine plus देखो nine plus one कितना हुआ देखो nine plus one हुआ ten तो हमने यहाँ पे zero लिखा यहाँ पे one कैरी किया तो यहाँ पे कुछ नहीं एड करने के लिए तो वो one यहाँ पे आख जाएगा समझ में आया अभी तो answer आया ten लाग ninety two thousand nine hundred ninety nine is the sum of the smallest and largest six digit numbers इस तरह से हमने वो किया समझ में आया यहाँ तक very good very good अभी आगे का पढ़ते हैं कि if सुरेखा ताई bought a tractor अभी सुरेखा ताई है उनोंने एक tractor खरीदा कितने में rupees eight thousand sorry eight lakh seven thousand nine hundred fifty seven और उसके लिए उनोंने thresher जो था वो भी एक वो है न हाँ agriculture के लिए ही काम करता है वो वो thresher था वो खरेदा 32,609 में तो how much money did she spend all together तो यहाँ पर आएगा पहले eight lakh eight lakh seven thousand nine hundred ten thousand and fifty seven यह किस चीज का cost था हाँ तो यह था cost of यहाँ पे क्या लिखोगे tractor यहाँ पे लिखोगे cost of tractor में पूरा नहीं लिखती हूँ यहाँ पे लगा हमें thirty two thousand six hundred and nine और यह किस चीज का cost था cost of पैला हाँ cost of thresher वो यह thresher का cost था हाँ तो अहाँ चलो अभी हम लोग addition करेंगे दोनों मिलके कितना पैसा उनका खर्ज हुआ हाँ यहाँ पे उनका spending money yes तो total expenditure यहाँ पे क्या आएगा total क्या आएगा total तो चलो देखते हैं 9 plus 7 कितना आता है 16 absolutely right तो हमने यहाँ पे 6 लिखा यहाँ पे 1 लिखा 5 plus 1 यहाँ पे हो गया 9 plus 6 9 plus 6 कितना आता है 15 यहाँ पे 5 लिखा यहाँ पे 1 7 plus 1 8 9 10 यहाँ पे हो गया 10 3 plus 1 4 यहाँ पे 8 तो आपको स्टेटमेंट क्या लिखना पड़ेगा की 8,40,566 हम 66 शी स्पेंड ओल तूगेदर 8,40,566 टोटल मड़ी ओके तो इस तरह से हम लोग आगे काभी करने वाले हैं इव दे गोवर्मेंट तो पड़ो कुन पड़ेगा हाँ इवरोण तो रावरे बावरे कि कि यह गोवर्मेंट डिए बना इतने सारे पैसे थे जो घोर में ने देए हम वंहें ठीड्या कोंप्यूटर के लिए इतने दिंडिये और TV sets के लिए लिसन लिसन आभी मैं बोल रही हूँ तुम लोग मत बोलो ये इतने पैसे computer के लिए दिए अरे mute your sound और इतने पैसे TV set के लिए दिए तो दोनों मिलके total amount कितना हुआ if the government gave ये आभी यहाँ पे हम लोग पहले लिख लेते हैं 34,62,000 यहाँ पे पहले मैं लिख लेती हूँ 34,62,950 यहाँ पे हो गए ये और आगे का दिया है 3,26,578 यह दिये है यह किस लिए दिये है TV set यहाँ पे लिखना है आप लोगों को वर्थ आफ टी वी set और ये दिये है वर्थ आफ यहाँ पे क्या लिखोगे वर्थ आफ? computer Very good वर्थ आफ यहाँ पे आएगा वर्थ आफ एफ गूटर यहाँ आएगा वर्थ आफ टी वी set तो इस तरह से हमें क्या करना है दोनों का addition करना है यहाँ पे 0 प्लस 8 आएगा 8 तो मैंने यहाँ पर 8 लिखा 5 प्लस 7 आएगा 5 प्लस 7 12 12, तो यहाँ पर 1 आया, 9 प्लस 1 10, प्लस 5 15, तो यहाँ पर 1, 6, 7, 8 9, यहाँ पर 9 यहाँ पर आएगा 9, 6, 7, 8 8, यहाँ पर आएगा 8, 4, यहाँ पर आएगा 7, यहाँ पर आएगा 3, तो कितना हुआ 37, 8, 8, 9, 5, 5, 28, यह पूरा यहाँ पर देखो एक मिनिट, एक मिनिट, यहाँ पर कितना आया 8, 7 प्लस यहाँ पर मैंने 5 लिखा है बराबर है मुझे लगा वो गलत है ठीक है तो यहाँ पर हो गया 5,000 तो टोटल कितने एक्वेपमेंट पर कितने पैसे लगे टोटल अमाउंट यह नहीं, इट स्पेंट ओन धीज इक्वेपमेंट तो यहाँ पर लिखना है टोटल अमाउंट स्पेंट ओन एक्विपमेंट असे लिखना है तो आगे का क्वेशन क्या है और टेक्स्टाइल मिल प्रोडियूस तो ये तुम लोगों को हमवर्क के लिए मैं देती हूँ सिर्क तुम लोगों को क्या करना है इतना मीटर ओफ क्लोथ लास्ट इयर में उन्होंने इतना प्रोडियूस किया ये जो टेक्स्टाइल मिल है ये लोगोंने लास्ट इयर में इतना टेक्स्टाइल जो क्लोथ है टेक्स्टाइल में वो प्रोडियूस किया और दीज इयर में यह प्रोड्यूस किया, तो दोनों मिलके कितना प्रोड्यूस किया, तो यह जो उपर वाले नंबर से यहाँ पे लिखो, नीचे वाले नंबर से यहाँ पे लिखो, यहाँ पे लिखो कि क्लोथ ओफ लास्ट येर, यहाँ पे लिखो क्लोथ ओफ दीज येर, और यहाँ पे टो बता आच्छा ठीक है बाद में वीडियो देखोगे ना तब लिख लो ओके लेकिन आएगा ना तुम लोगों को आएगा ना ये तो बाद में इसका screenshot निकाल के वीडियो मैं भेजूंगे उस टाइम screenshot निकाल के मुझे वो करके दिखाओ बाद में है subtraction है 6 digit and 7 digit number तो पहले क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे 6 digit 7 digit तो read and understand the following example and answer the question तो यहाँ पे 32,750 है यह from 45,676 हमें क्या करना है तुम लोग सुनो सिर्फ यह जो number है यह number से subtract करना है तो पहले हम लोग यह number निकलेंगे listen listen पहले यह number मैंने लिख लिया बाद में उसके निचे यह number लिखेंगे तो यह भी number लिख लिया अभी होगा हमारा subtraction तो चलो अभी देखते है 6 मैंसे 7 नहीं जाता है इसलिए 6 को cut किया यहाँ पे 1 लिया और इधर से हमने 7 से 1 बोरो किया था और 6 वैसे के वैसे उपर गया तो यहाँ पे बनता है 16 तो 16 मैंसे 8 माइनस किया तो 8 बचा अभी क्या हुआ बाद में यह 7 था इसको 7 मैंसे 1 इधर दिया था तो यह cut करके यहाँ पे बचा 6 6 मैंसे 5 कट करके यहाँ पे बचा 1 तो यहाँ पे वापस 6 मैंसे 7 नहीं जाता है तो हमने इसको cut करके इसके साथ से 1 बोरो किया यहाँ पे 16 बना तो और यहाँ पे 16 मैंसे 7 माइनस 9 इसको 1 दिया था यहाँ पे भी cut करके यहाँ पे 4 बचा 4 मैंसे 2 गया 2 और यहाँ पे इसको तो कोई किसी की ज़रूरत नहीं because 4 में से 3 जाता है तो यह बचा 1 तो इस तरह से इस में से यह number minus करेंगे तो हमें मिलेगा यह number अब हम लोग जब खुद करेंगे तो हमें अच्छी तरह से समझ में आएगा तो चलो पहले हम लोग लिख लेते हैं तो यहाँ पे है 8,57,000 हाँ अभी बोलो अभी कुछ नहीं 513 यहाँ पे है 4,82,200 वेरी गूद चलो अभी आएगा करने को तुम लोगों को तो मैंने 3 में से सिख चाता है क्या नहीं तो मैंने 3 यहाँ पे क्या किया 3 को कट करके यहाँ पे मैंने 13 लिया लेकिन 13 लेने के लिए मुझे यह जो 1 मिला न तो मैंने इस से बोरो किया था इसलिए इसके पास सिर्फ 0 बचा क्या बचा सिर्फ 0 बचा अभी 13 में से 6 माइनस करेंगे तो कितने आएंगे 13 में से 6 माइनस करेंगे तो बचेंगे 7 अभी देखो यहाँ पे यहाँ पे 1 में से 5 नहीं जाता है तो इसलिए हमने क्या किया कि यह इसको 0 हो गया यह तो अभी यहाँ पे 0 11 था तो इसका हमने क्या किया 0 बना दिया इसको 1 बोरो किया था तो यहाँ पे अभी हो गया यहाँ पे हो गया 10 में से 5 जायेगा तो कितने बचें 5 पीर से यहाँ पे 1 दिख रहा है means हमने यहाँ पे देखो ओके ओके यहाँ पे देखो 5 दिख रहा है 5 मैं से अभी वापस से क्या किया ओके यहाँ पे 10 किया था ना तो 1 इससे बौरो किया था हाँ तो यहाँ पे 4 हो गया एक काम करो तुम लोग सिर्फ सुनो तुम दोनों का ये mute कर दो पहले तो तुम लोगों को सुनाई देगा बिल्कुल बीच में मत बोलो 4 में से 2 माइनस किया यहाँ पे रहे गया नहीं किया था और 7 में से 2 जाता है तो यहाँ पे बचा 5 यहाँ पे 5 में से 8 नहीं जाता है तो यहाँ पे मैंने किया 15 और 15 में से जब 8 कट हो जाएगा तो बचेगा 15 में से 8 कट हो जाएगा तो यहाँ पे बचेगा 7 वापस से इसको 1 बोरो किया था इसलिए यहाँ पे हो गया 7 7 में से 4 माइनस करने के बाद हमें अंसर मिला 3 तो इसका अंसर होगा यहाँ पे होगा 3,75,257 तो एक और example मैं लेती हूँ तुम लोगों को धीरे-धीरे सब कुछ ध्यान में आ जाएगा सिर्फ अच्छे तरह से सुनो ध्यान लगा कर सुनो यहाँ पे 1 लिखूंगी मैं सॉरी यहाँ पे आएगा 45 यहाँ पे आएगा 43 यहाँ पे आएगा 8 यहाँ पे आएगा 27 उसमें से हमें माइनस करना है 12 लाग फाइ थाउजन 938 हमें यह माइनस करना है तो अभी एकदम धीर इसे अच्छे से तुम लोग मेरी तरफ ध्यान दे दो तो अभी क्या करना है हम लोगों को कि यह जो 7 है यह 7 में से 8 नहीं जाता है इसलिए मैंने क्या किया यहाँ पे 17 कर दिया 17 में से 8 गया तो वह वहाँ पे बचा 9 तो यहाँ पे क्या बचता है 9 9 बचा और यहाँ पे हमने 1 लिया है इसका मतलब इस से हमने 1 बौरो किया है तो 2 के 1 डिजिट हम पीछे जाएंगे तो यहाँ पे 1 बनता है 1 में से वापस 3 कट करेंगे means 3 नहीं जाएगा इसलिए यहाँ पे बन गया 11 वापस से यहाँ पे 11 बनाना पड़ता है तो 11 में से अभी 3 जाएगा तो 11 में से 3 गया तो बचा 8 वापस यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे इसको हमने क्या किया था 8 एक मिनिट हमने हभी पहले 7 में से 8 नहीं जाता है यहाँ पे 17 बना क्योंकि 2 से 1 बोरो किया और 17 बना 17 में से 8 माइनस किया तो बचा 9 यहाँ पे 2 में से 3 नहीं जाता है और वैसे भी 2 में से हमने 1 इसको दिया था तो 1 बचा 1 में से 3 नहीं जाता है इसलिए यहाँ पर 11 बना 11 में से 3 माइनस किया तो 8 बचा अभी देखो कि यह 8 में से भी 9 नहीं जाता है तो इसलिए इसका भी और इसको पहले 1 बौरू करना पड़ेगा तो हमने यहाँ पर पहले क्या करना है वो बौरू किया था इसलिए 7 पहले कर दो बाद में 7 में से 9 नहीं जाता है उसको भी कट करो यहाँ पर लिखो 17 17 में से 9 बचा तो 9 के बाद में 1 मिनिट मैं चार्ज करती हूं मोबाइल तो 9 के बाद में स्वेटी और दोसेरो पर ख़ाए, पिरुशा पतने हम नवे और नहीं करें, पिरुशा क्यात नहीं हो यह तोडली पर ताव चिवी और लूगा, पर गार देखा दिखा, गरे विपक्ञाइश क्रिफिए लुषागू लुषागा, पतने हम थे दूखे विए थे ताव हम थे रहे तू तो यहाँ पर देखो अभी हमने क्या किया कि 17 में से 9 माइनस किया तो कितना बचता है बोलो 17 में से 9 गया तो बचता है 8 वापस से यहाँ पर 3 में से हमने इसको 1 बॉरो किया था तो 2 बना 2 में से वापस से 5 नहीं जाता है यहाँ पर बनता है 12 12 में से 5 गया यहाँ पर आता है 7 वापस से यहाँ पर देखो 4 यहाँ पर 1 बॉरो किया है तो यहाँ पर 3 आ जाएगा 3 में से 0 गया वापस आता है 3 फिर से 5 में से इसको 1 बॉरो नहीं किया है 5 में से 2 जाता है तो यहाँ पर आएगा 3 और 4 में से 1 गया हाँ, ओके, फोर में से, वन गया, थ्री, I will send you video then, तो इस तरह से हमने ये sums किये हैं, हम लोग आगे के sums भी next video में लेने वाले हैं, thank you very much